इस question में जो article के value दिवे ही है और जो price दिया हुआ है 11 और जो price दिया हुआ है 10 purchase price है और यह sold price है sold 10 और purchase 11 हो जाएगा तो इन दोनों को equal कर देंगे तो हम टेंसे से इन्टी करना प्रेगा तो यह हमारे पस निकल क्या है यह हंड्रेड और यह निकल क्या है same equals to 21% okay